वेलकम स्टूडेंट्स तो आज हम देखेंगे यूनिट फ़र्स्ट का एक नया टॉपिक जिसका नाम है अटैक्स। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूँ कि अटैकर क्या होता है। अटैक अटैक का तो होता है जब आप किसी व्यक्ति के सिस्टम को अपनी इच्छा अनुसार एक्सेस करना चाहे और वो भी उसकी बिना परमिशन के तो उसे हम एक प्रकार का अटैक कहते हैं। और अटैकर वह व्यक्ति होता है जो जानबूझकर या पूरे इंटेंशन से किसी कंप्यूटर सिस्टम को अटैक करता है और वह महत्वपूर्ण तथा संवेदनशील डेटा या इंफॉर्मेशन को या तो चोरी कर लेता है या डिस्ट्रॉय कर देता है या उसमें कुछ बदलाव कर देता है तो उसे हम अटैकर कहते हैं और इसका बहुत ही गलत प्रयोग किया जा सकता है। अटैकर सामान्यतः ब्लैक हैट हैकर होते हैं। यह ब्लैक हैट हैकर का अर्थ ये होता है जो किसी व्यक्ति की हानि के लिए सामने वाले पे अटैक करे। अटैकर हमारे कंप्यूटर में मेलिशियस वायरस, जिसको हम मेलवेयर भी कह सकते हैं, मेलवेयर, वॉर्म एवं सॉफ्टवेयर को डाल देते हैं, जिससे हमारा कंप्यूटर वायरस तथा वॉर्म की चपेट में आकर डैमेज हो जाता है। अगर आपने आपके कंप्यूटर सिस्टम में एंटीवायरस नहीं डाला है तो फिर इन्हें पकड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। साथ ही कुछ को छोड़कर ज़्यादातर अटैकर के पास में प्रोग्रामिंग नॉलेज नहीं होती है। ये वेबसाइट टूल या सॉफ्टवेयर टूल जो आप डाउनलोड करते हो उसी के साथ ये अटैक करते हैं। ये अपने फ़ायदे के लिए सारे सिक्योरिटी लॉ तथा पॉलिसी को तोड़ देते हैं। जैसे आपको पता है आ, हमारे देश में भी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट आया था तो उसके अंदर भी कुछ इनकी परिभाषाएँ दे रखी है, सेम वही है। तो आगे हम देखते हैं अटैक्स कितने प्रकार के होते हैं। तो आपको मैं बता दूँ, अटैक यहाँ दो प्रकार के होते हैं, एक पैसिव अटैक और एक एक्टिव अटैक। तो पैसिव अटैक को पहले हम देखते हैं। पैसिव अटैक वह अटैक होता है जिसमें एक अटैकर अनाधिकृत तरीके से दो सिस्टम को मॉनिटर करता है। दो सिस्टम का मॉनिटर का मतलब ये होता है कि मान लीजिए हमारे पास में एक सिस्टम है, एक सिस्टम है जो कि सेंडर का है, एक हमारे पास में सिस्टम है जो रिसीवर का है। इनके बीच में एक चैनल है, एक नेटवर्क है, आप इसको इंटरनेट नेटवर्क कह सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर अटैकर इन दोनों को मॉनिटर करेगा, ना कि किसी एक को। अगर आपने कुछ यहाँ से भेजा, आपने कोई डेटा भेजा है, तो वो डेटा रिसीवर के पास तो जा रहा है, साथ में एक तीसरा व्यक्ति है, यहाँ से आप इसको इस टाइप से निकालिए, एक तीसरा व्यक्ति है जो कहीं दूर बैठ करके उसे देख रहा है, जिसे हमने ए अटैकर नाम दिया है। अब ये जो है पैसिव अटैकर, ये सिर्फ देख रहा है कि आप कर क्या रहे हो, आप क्या भेज रहे हो। ये आपके डेटा के साथ कोई छेड़खानी नहीं करेगा, इसलिए हमने इसको पैसिव कहा है। ये इनएक्टिव है, बस ये देख रहा है कि आप क्या भेज रहे हो। अब हो सकता है कि ये जो मैंने आपको बताया एक अटैकर भी हो सकता है, और ऐसा नहीं है, इसके अलावा कोई आपके जो सिस्टम है सेंडर या रिसीवर, दोनों में से किसी एक केस में कोई वायरस भी हो सकता है। तो बेसिकली अभी फ़िलहाल देखा जाए तो आपके जो इंटरनेट है जो कि अनसिक्योर नेटवर्क है पूरा, या आपका जो इंटरनेट होता है अनसिक्योर होता है, इसमें कोई डेडिकेटेड चैनल भी नहीं होता है और कोई इंक्रिप्शन होता है। आपको ही जो भी फाइल भेजना वो इंक्रिप्ट करके भेजना है। तो यहाँ पर लिखा है जो मैसेज या इंफॉर्मेशन दोनों को सिस्टम के माध्यम से ट्रांसमिट किए हुए है उनको सिर्फ मॉनिटर करता है, परंतु इसका मैसेज को मॉडिफाई नहीं करता। बात वही है, आपने जो भेजा है उसको केवल देख रहा है, यहाँ ये मॉडिफाई नहीं करेगा। ठीक है, पैसिव अटैक का मुख्य उद्देश्य होता है संवेदनशील इंफॉर्मेशन तथा पासवर्ड को चुराना। ये सिर्फ देख रहा है, अगर आपने कोई डेटा भेजा है या आप किसी सर्वर पे जा रहे हो, मान लीजिए आप यहाँ पर हो, ये हमारे पास में एक है, यहाँ पर एक हमारे पास में है सिस्टम, ये किसी सर्वर से जुड़ा है जहाँ लॉगिन आईडी पासवर्ड पूछ रहा है सर्वर। तो ये जो आपका नेटवर्क है, ये नेटवर्क के बीच में ये सेन लगा करके आपका पैसिव अटैकर बैठा है, जो भी आप भेज रहे हो वो इसको देख रहा है। बस इसका यही होता है कि इंफॉर्मेशन को चुरा लेता है, उसमें कोई बदलाव नहीं करता है। ये यहाँ पर आपको दिख सकता है एक बॉब नाम का व्यक्ति है जो किसी एलिस को डेटा भेज रहा है जो कि इंटरनेट कम्युनिकेशन के थ्रू जा रहा है। तो उसमें एक व्यक्ति दूसरा है, एक अटैकर है, वो इसको डेटा को चुरा रहा है। ठीक है, दूसरा यहाँ पर एक व्यक्ति है, बॉब है, जो यहाँ से जो डेटा भेज रहा है उस डेटा को सीधे ना देते हुए इसने चुराया और इसने उसको चेंज करके फिर डेटा एलिस को भेजा है। तो ये हो गया एक्टिव अटैक, मतलब यहाँ पर ये डेटा में बदलाव करेगा। तो एक्टिव अटैक की परिभाषा दे रखी है, एक्टिव अटैक वह अटैक होता है जिसमें अटैकर दो सिस्टम के मध्य मैसेज को ट्रांसमिट करता है तथा उन मैसेज को मॉडिफाई करता है। उन मॉडिफाई मैसेज को व्यक्ति को भेज दिए जाते हैं। उस व्यक्ति को पता भी नहीं चलता है कि ये मैसेज अटैकर के द्वारा भेजा गया है तथा ये मॉडिफाइड है।
तो फिर इसके लिए क्या करना है? तो इसके लिए आपको आगे आपकी यूनिट में है डिजिटल सिग्नेचर और डिजिटल सर्टिफिकेट। ये जो कॉन्सेप्ट है ये मैं बीच में बता दूंगा डिजिटल सर्टिफिकेट का और डिजिटल सिग्नेचर का। डिजिटल सिग्नेचर के माध्यम से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि जो डेटा हमको प्राप्त हुआ है वो सेम वही है जो हमारे सेंडर ने भेजा है या उसमें कुछ ना कुछ चेंजेस हुआ है। तो ये आपका आज का लेक्चर।